हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। हमने क्या बोलते हैं अपनी playlist स्टार्ट करी थी Linear Algebra की। इसमें हमने इसका इंट्रोडक्शन देखा था, हमने देखा था vectors क्या होते हैं, हमने बात करी थी स्केलर्स के बारे में, हमने बात करी थी कि क्या बोलते हैं Linear Algebra क्या होता है, उसका इंट्रोडक्शन देखा था हमने बेसिक सा, ठीक है, लास्ट वीडियो में। तो हो सकता है आप में से बहुत से ऐसे लोग हों जिनके मन में डाउट आया होगा कि हम machine learning के टाइम पे, अभी हम machine learning पढ़ रहे हैं तो हम Linear Algebra क्यों पढ़ें, हमारे पास वैसे ही इतनी सारी चीज़ें हैं, डेटा विजुअलाइजेशन है, मॉडल क्रिएशन है, डेटा क्लीनिंग है, प्री प्रोसेसिंग है, ईडीए है, इतनी सारी चीज़ें हैं। उसके बाद इतनी सारी चीज़ों के बाद हम Linear Algebra भी पढ़ रहे हैं, हम mathematics भी पढ़ रहे हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें क्यों इंपॉर्टेंट है, आज हम लोग इसी के बारे में देखेंगे कि why linear algebra is important, why the importance of linear algebra is so high in terms of machine learning, ठीक है। आज हम इस बारे में बात करेंगे। तो चलिए डायरेक्टली शुरू करते हैं। मेरा नाम Gaurav है। हम लोग देखते हैं कि आखिर Linear Algebra ऐसा क्या करता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं पैटर्न रिकग्नाइजेशन की। हम लोग क्या करते हैं जब अपने प्रोजेक्ट करते हैं, सपोज यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल लिया है ये हाउस की प्राइस प्रेडिक्ट करने का। अब हाउस की जो प्राइस होती है वो डायरेक्टली डिपेंड करती है या तो नंबर ऑफ रूम पे कि कितना बी एच के का हमारा रूम है उस पर डिपेंड करती है, या फिर लोकेलिटी पे डिपेंड करती है, उसके साइज़ पे डिपेंड करती है कितना बड़ा हाउस है हमारा, ठीक है। प्राइस हमारी डायरेक्टली बेसिकली अगर हम बात करें तो या तो नंबर ऑफ रूम्स पे डिपेंड करती है या फिर साइज़ पे डिपेंड करती है, है ना। और भी फीचर्स हो सकते हैं, यहाँ पर हम नंबर ऑफ रूम लेके चल रहे हैं, ठीक है, एक एग्जाम्पल को समझने के लिए कि आखिर हमारा कितना बी एच के की रूम की कितनी प्राइस होगी, ठीक है। नंबर ऑफ रूम से हमारी प्राइस डिपेंड करती है हमारे हाउस की, है ना। तो ये चीज़ हमें समझ में आ गई। तो क्या होता है, सपोज़ ये हमारे पास एक आ, हमारी इक्वेशन क्या होती है, सबसे पहले हम लोग देख दे, देख लेते हैं। हमारी लीनियर रिग्रेशन की इक्वेशन थी हमारी beta zero plus beta one beta one x, है ना। ये हमारी लीनियर रिग्रेशन की इक्वेशन थी। इसमें बीटा जीरो जो होता है ये था हमारा इंटरसेप्ट, बीटा वन हमारा कोफिशिएंट ऑफ एक्स, एक्स हमारा फीचर होता है, इसको हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल की कहते हैं, और वाई होता है हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल जो कि एक्स पे डिपेंड करता है ना। वाई की वैल्यू हमें फाइंड करनी होती है। ये सारी चीज़ें तो हमें पता है अभी तक, है ना, हमने इतनी सारी चीज़ें देख ली हैं तो ये हमें पता है अभी तक, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, हमारे पास हमारी एक्स की वैल्यू यानी हमारे पास नंबर ऑफ रूम्स है, हमें क्या फाइंड करना है, हमें अपने बीटा जीरो और बीटा वन की वैल्यू फाइंड करनी है। तो ये बैकएंड में कैसे फाइंड होती है ये हमने पहले बात कर रखी है, हम यहाँ पर इस पर डीप में नहीं जाएंगे। तो यहाँ पर Linear Algebra का ही हम यूज़ क्यों करते हैं, आखिर Linear Algebra की इंपॉर्टेंस क्यों आई यहाँ पर, हम इस बारे में बात करते हैं। तो हमारी इक्वेशन हमने देख ली। सपोज हमारे जो कोफिशिएंट्स आए हैं ना, हमारे बीटा जीरो की वैल्यू आई है सपोज 88 और हमारे बीटा वन की वैल्यू आई है कुछ 34, है ना। हमारे मॉडल ने ये हमें बीटास की हमारे जो कोफिशिएंट है उसकी वैल्यू प्रेडिक्ट करके दी है। मतलब ये हमारी एक ऐसी वैल्यू है जिसके हिसाब से अगर हम इस इक्वेशन में अपनी वैल्यू रखेंगे, यानी 88 प्लस 34 मल्टीप्लाइड बाई जो हमारा x है, ठीक है। तो इसकी हेल्प से हमारा जो y है, यानी जो हमारी हाउस की प्राइस है, वो बिल्कुल सही आएगी और इसके हिसाब से हमारा जो लॉस होगा ना वो बहुत कम होगा, इन दो जो हमारी वैल्यू निकल के आई हैं, है ना। यहाँ पर तक चीज़ें क्लियर है, ओके वेल एंड गुड। तो यहाँ पर Linear Algebra में हम लोग क्या करते हैं, मैं इसको एक बार फिर से क्लियर कर लेता हूँ, ठीक है। हमारे पास हमारी बीटास की वैल्यू आ गई, हमारे को हमारी एक्स की वैल्यू पता है, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक वो ले लेते हैं वैल्यू, ठीक है। अगर हम इसको मैनुअली कैलकुलेट करें, है ना, यहाँ पर देख लेते हैं, अगर हम इसको मैनुअली कैलकुलेट करेंगे तो कुछ ऐसी होगी, सपोज हमारा पहला टू बी एच के है, फिर वन बी एच के, ऐसे करते करते हमारे नंबर ऑफ बी एच केज हैं, मतलब कि हमारे किस बी एच के के लिए क्या प्राइस आएगी, है ना। तो अगर हम इसकी बात करें तो इसकी वैल्यू आएगी सपोज कुछ one fifty six, one fifty six आ गई, ठीक है। इसकी वैल्यू आ गई वन ट्वेंटी टू। अब ये मैं समझना कि एक सौ छप्पन रुपये का टू बी एच के मिल रहा है, ये थाउजेंड्स में होगी वैल्यू, थाउजेंड्स में होगी, लैक्स में होगी, जो भी होगी, एक्स वाई जी। अभी जस्ट हमने हाइपोथेसिस, एक वेरिएबल्स नहीं है, एक हाइपोथेसिस हमारी बीटास की वैल्यू है, ये कोई एक्चुअल कैलकुलेटेड नहीं है, ठीक है। जस्ट हमने समझने के लिए यहाँ पर लिया हुआ है। तो सपोज हमारी टू बी एच के की प्राइस आई वन फिफ्टी सिक्स, ठीक है, वन फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, और हमारी वन बी एच के की आई वन ट्वेंटी टू थाउजेंड। ऐसे ही करते करते हमारी सारी, अगर सपोज यहाँ पर हमने आठ एग्जाम्पल लिए हैं, अब हम आठों के आठों को मैनुअली कर लेंगे, ठीक है, आठ मैनुअली कर लेंगे, दस कर लेंगे, चलो हंड्रेड कर लेंगे। What if we have one lakh data points, ठीक है, अगर हमारे पास वन लाख डेटा पॉइंट्स है, वन करोड़ है, या फिर मिलियंस हैं, ट्रिलियंस हैं, हमारा बहुत बड़ा बड़ा डेटा होता है, उसको तो हम मैनुअली नहीं करने लगेंगे ना, ठीक है। और फिर क्या बोलते हैं, उसके हिसाब से हम प्रिडिक्ट भी नहीं कर पाएंगे। ह्यूमन माइंड इतना ज़्यादा वो भी नहीं है कि अगर सारी चीज़ें वैल्यू को याद करके रखे या बार बार ढूंढने में फिर रहे। इसीलिए Machine Learning का हम लोग यूज़ करते हैं ताकि हम अपने मॉडल को ट्रेन कर सकें और वो मॉडल हमारे को प्राइस जो है प्रिडिक्ट करके दे दे सके फ्यूचर के लिए, है ना। तो अब हम इसको ऑटोमेट करेंगे पाइथन की हेल्प से या फिर प्रोग्रामिंग की हेल्प से। तो हम लोग ये फंक्शन कुछ इस तरीके से हम लूप लगाएंगे, है ना। लूप से हम क्या करेंगे, जितने भी हमारे पास डेटा पॉइंट्स हैं, हमारे पास नंबर ऑफ डेटा पॉइंट्स है, वहाँ तक हम अपने लूप को आइटरेट करवाएंगे, है ना। और जो हमारी वैल्यूज़ हैं वो यहाँ पर पुट कर देंगे। और हमारे पास जितने भी सपोज वन थाउजेंड हमारे पास डेटा पॉइंट्स हैं, वन थाउजेंड डेटा पॉइंट्स हैं, तो वन थाउजेंड डेटा पॉइंट्स के लिए हमारी प्राइस आ जाएगी, है ना। तो ये हमारा जो मॉडल है हमें प्रिडिक्ट करके दे देगा। ये तो रही हमारी प्रोग्रामिंग की बात, ठीक है। तो अब बैकएंड में कैसे काम होती है, अब बैकएंड में काम कैसे होता है, अब हम उसको उस पर बात करते हैं, है ना। तो ये हमारी एक मैट्रिक्स है, है ना, ये हमारी एक मैट्रिक्स है जिसमें कि हमारे सारे डेटा पॉइंट्स आएंगे। सपोज यहाँ पर मैं ले लेता हूँ वन क्रॉस, पहला हमारा था वन बी एच के, दूसरा था हमारा टू बी एच के, अब ये था नहीं था वो हम देख लेंगे। ऐसे करते करते सपोज हमारे पास वन हंड्रेड है, है ना, वन हंड्रेड है तो ये हो गई हमारी one hundred, hundred cross two की मैट्रिक्स।
कैसे हुई? हमारे पास दो पॉइंट है, एक तो ये है, ये वन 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 वाला, और ये हमारा नंबर ऑफ बी एच के। अब ये वाली वैल्यू हो गई हमारी बीटा, जो हमारी वो है, क्या कहते हैं, हमारी एक्स जीरो की वैल्यू, ठीक है, एक्स जीरो की वैल्यू, ये हमारी एक्स जीरो की वैल्यू, यहाँ पर हम इसको वन इनिशियलाइज कर देते हैं। अब वन इनिशियलाइज क्यों करते हैं, क्योंकि हमारे पास ये 88 है, ये बीटा जीरो है, बीटा वन है, है ना। तो अब अगर हम, हमारी इक्वेशन क्या थी, हमारी इक्वेशन थी y is equal to beta zero plus beta one x, है ना, बीटा वन एक्स या फिर एक्स वन, कुछ भी कह लीजिए। अब हमारे पास एक्स वन की तो वैल्यू है, यहाँ पर कोई कोई वेरिएबल नहीं है, है ना, यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम इसको एक कांस्टेंट यानी एक वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये रहेगा तो बीटा जीरो ही। तो अपनी कन्वीनियंट के लिए यहाँ पर हम एक कॉलम जो है, एक कॉलम इनिशियलाइज करवा देते हैं वन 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 का, ठीक है। इसमें सारी वन वन वैल्यूज़ रहेंगी ताकि अगर ये बीटा वन से मल्टीप्लाई हो, यानी 88 से, इस केस में 88 से मल्टीप्लाई रहेगा तो ये 88 का 88 ही रहेगा, 89 नहीं होगा, है ना। तो ये वहाँ पर हमारे पास हंड्रेड क्रॉस टू की मैट्रिक्स आ गई। इसका हम लोग डॉट प्रोडक्ट लेंगे, अगर अपनी भाषा में कहें तो मल्टीप्लिकेशन लेंगे, किसके साथ, ये हमारे जो बीटास की वैल्यू है 88, एक सेकेंड, 88 और 34, है ना, 88 और 34, ये हो गया हमारा एक वेक्टर, ठीक है। ये हो गया हमारा वन क्रॉस टू का एक वेक्टर, यहाँ पर ये हमारा वेक्टर हो गया और ये हमारी हो गई मैट्रिक्स, ठीक है। हम यहाँ पर इसको वो कर देते हैं, इरेज कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमें कुछ आउटपुट दे देगा, है ना, ये हमें कुछ आउटपुट दे देगा। ये अच्छा, अब मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है, इसमें मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है, जब हम आगे बढ़ेंगे तब बात करेंगे, अभी फिलहाल हम थोड़ा सा समझ लीजिए। इस वन की मल्टीप्लिके मल्टीप्लाई होगी इस 88 के साथ और इस वन की मल्टीप्लाई होगी, यानी जो हमारे नंबर ऑफ रूम्स हैं इसकी होगी 34 के साथ, है ना। तो हमारे पास कुछ वैल्यू आ जाएगी, तो हमारे पास कुछ वैल्यू आ जाएगी, हमारी वैल्यू आएगी आपकी कुछ पहले वाले की आएगी हमारी 122, है ना, अगर हमारे पास वन बी एच के है तो। दूसरा टू बी एच के है तो ये आ जाएगी हमारी 156। ये यहाँ पर वन की मल्टीप्लाई इससे हो रही है, 34 की मल्टीप्लाई इससे हो रही है और ये प्लस हो रहा है, है ना। तो अगर मैं इसको इलेबोरेट करके लिखूँ तो ये कुछ इस तरीके से आएगा, 88 plus thirty four, eighty eight plus thirty four ने हमें दिया 122। ऐसे ही हमारा आगे भी होती जाएगी और ऐसे हमारी एक मैट्रिक्स बन जाएगी, ठीक है। तो ऐसे ही हमारे पास सारे हमारे प्राइस आ जाएगी। ये हो गया हमारा वेक्टराइज्ड फॉर्म है, ठीक है। हमारी ये हंड्रेड क्रॉस टू की मैट्रिक्स थी और ये हमारी वन क्रॉस टू की मैट्रिक्स थी, ठीक है। वन क्रॉस टू, इसमें दो आ, वो हैं, दो रो हैं हमारी और एक कॉलम है, ठीक है। ये हमारा एक कॉलम है। तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से हमारे मैट्रिक्स के फॉर्म में हम इसको डिनोट कर सकते हैं। तो इसीलिए हमारा, अच्छा यहाँ पर अगर हम बात करें Machine Learning एल्गोरिदम क्या लेती है, Machine Learning एल्गोरिदम में हमारा कुछ इनपुट होता है, ठीक है, कुछ हमारे कोफिशिएंट होते हैं, उनका मल्टीप्लिकेशन होता है, ठीक है। यहाँ पर बीटा जीरो और बीटा वन हमारे कोफिशिएंट्स हैं, और एक्स जो है हमारा इनपुट है। Machine learning एल्गोरिदम क्या कहती है, इनपुट लेती है, उसका मल्टीप्लाई करती है कोफिशिएंट के साथ और हमें दे देती है आउटपुट, है ना। यही तो है, यहाँ पर हमारा इनपुट है, ये हमारे कोफिशिएंट्स है और इनकी हेल्प से हमें हमारा आउटपुट मिल गया। और इस केस में क्या हो रहा है, इस केस में भी तो हमारा यही हो रहा है, ये जो ये है ये हमारा क्या है, ये हमारा इनपुट है, ये हमारे फीचर्स हैं, ये हमारे एक्स की वैल्यू है, और ये जो ये है ये हमारे कोफिशिएंट्स है, है ना, ये हमारे कोफिशिएंट्स है जो हमारे मॉडल ने हमें प्रेडिक्ट करके दिया है, ये हमारे कोफिशिएंट्स हो गए। और ये जो हमें मिला है ये हमारा आउटपुट हो गया, तो हमारा इनपुट कोफिशिएंट ने हमें मिलके हमारा आउटपुट दे दिया, है ना। यही तो Machine Learning एल्गोरिदम होती है। ऐसे ही इसीलिए हमें क्या बोलते हैं वेक्टर, ये Linear Algebra जो है समझना ज़रूरी है। अगर हमें ये चीज़ें समझ में नहीं होंगी, अगर हमें ये पता नहीं चलेगा कि बैकएंड में चीज़ें कैसे काम कर रही हैं, हमने चलो यहाँ पर लूप लगा दिया, है ना, हमें पता ही नहीं है कि मल्टीप्लिकेशन कैसे हो रहा है, डॉट प्रोडक्ट क्या है, आखिर बैकएंड में काम क्या हो रहा है, तो उतना इफेक्टिव वे में हम नहीं समझ पाएंगे, है ना। कैसे हमारी ये जो वैल्यूज़ हैं वो मैट्रिक्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट हो रही हैं, हमारे जो वेट्स हैं वो अपडेट कैसे हो रहे हैं, ठीक है, वेट का अपडेशन कैसे हो रहा है, अब वेट कैसे निकालते हैं ये मैंने पहले बात कर चुका हूँ, ठीक है, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं। अब वेट हमारे कैसे अपडेट हो रहे हैं और हमें यही वेट क्यों मिला, ठीक है, बीटा जीरो की वैल्यू हमें एटी एटी क्यों मिली, थर्टी क्यों नहीं मिली, थर्टी सिक्स क्यों नहीं मिली, और ये दोनों अपोजिट क्यों नहीं हुए, बीटा जीरो की वैल्यू थर्टी फोर और बीटा वन की वैल्यू एटी एट क्यों नहीं मिली, ठीक है। तो इसीलिए वेक्टर को समझना, हमारे Linear Algebra को समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना। तो यहाँ पर I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। अब दूसरा केस लेते हैं हम इमेज क्लासिफिकेशन का। इमेज क्लासिफिकेशन में क्या होता है, ये हमारे पास सपोज एक इमेज है, ये हमें पता चल रहा है कि ये कैट है, लेकिन अगर हम मशीन को ये वैल्यू दे दें, अगर ये इमेज दे दें, तो क्या वो डायरेक्टली बता देगी हमारे को ये कैट है फिर या नहीं है? नहीं बता पाएगी, क्योंकि हमारी जो मशीन होती है वो सिर्फ ज़ीरो और वन लेती है, ठीक है, ज़ीरो और वन को समझती है, ये तो हमें पता है ना, वो हमारी मशीन जो है सिर्फ बाइनरी को समझती है, बाइनरी वैल्यूज़ को समझती है, ज़ीरो और वन को समझती है और किसी चीज़ को नहीं समझती। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, हम इसको मैट्रिक्स के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, मैट्रिक्स के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। अब ये हमारे कुछ पिक्सल्स हैं, हमारी इमेज क्या होती है, पिक्सल से बनी होती है, कहीं पे डार्क पिक्सल होगा, कहीं पे लाइट पिक्सल होगा, कहीं पे इस तरीके से, जैसे ये हमारा लाइट पिक्सल है यानी वाइट वैल्यू है। अच्छा, यहाँ पर हमारा आरजीबी जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, आरजीबी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर हम ज़ीरो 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 की बात करें और टू फिफ्टी फाइव की बात करें, ज़ीरो से लेकर टू फिफ्टी फाइव ये हमारे कलर कोड होते हैं, यहाँ तक हमारी वैल्यूज़ जाती हैं, ठीक है, यानी हमारे पास टोटल टू फिफ्टी सिक्स वैल्यूज़ होती है, ठीक है, ज़ीरो से टू फिफ्टी फाइव की वैल्यू। तो यहाँ पर इंटेंसिटी के हिसाब से हमारी एक मैट्रिक्स बनती है। अब जैसे सपोज यहाँ पर अगर हम बात करें, ये कुछ थ्री हंड्रेड पिक्सल है, ठीक है, यहाँ पर ये हमारी थ्री हंड्रेड पिक्सल है और ये वाला जो ये है ये हमारा टू हंड्रेड पिक्सल है, है ना, और ये हमारी इमेज हमें पता चल रहा है ये कलर्ड है, तो इसके तीन चैनल हैं यानी आर जी बी, ठीक है, रेड ग्रीन और ब्लू। रेड ग्रीन और ब्लू तीन चैनल मिलके हमारे को ये हमारी एक वैल्यू मिली है, है ना।
तो हमारी तीन मैट्रिक्स हो जाएंगी। पहली हमारी ग्रीन के लिए, सॉरी रेड के लिए हो जाएगी, फिर ग्रीन के लिए हो जाएगी, फिर ब्लू के लिए हो जाएगी। हमारी तीन मैट्रिक्स होंगी, उन तीनों को हम मिलाएंगे तो हमारे पास एक कलर्ड पिक्चर आएगी, ठीक है। तो ये हमारी कुछ इस तरीके से हो जाएगी, three cross two hundred multiplied by three hundred. ये हमारी कुछ इस तरीके की मैट्रिक्स हो जाएगी। अब इसको रिप्रेजेंट करेंगे हम, ये तीन हमारे चैनल हो गए, ये हमारा ये वाला सेक्शन हो गया और ये हमारा ये वाला सेक्शन हो गया 300 वाला, ठीक है। हम इसको ऐसे डिनोट करते हैं। अब यहाँ पर मैट्रिक्स का काम आ गया, इसका मल्टीप्लिकेशन आ गया। अब इसको क्या कहते हैं, फिर आगे प्रोसेस करके इमेज को हमें देना है अपने मॉडल को। तो यहाँ पर हम इसको नंबर्स में चेंज करते हैं। ये जो हमारी इमेज है इसको पिक्सल के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। जहाँ पर लाइट होगी वहाँ पर उस हिसाब से कलर की इंटेंसिटी के हिसाब से यहाँ पर हमारी वैल्यूज़ डिनोट होंगी, है ना। तो इसीलिए Linear Algebra को समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम डायरेक्टली इमेज नहीं प्रोवाइड करवा सकते, उसको पहले हमें पिक्सल के फॉर्म में यानी न्यूमेरिकल फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा, है ना। तो vectors बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। हमारा जो Linear Algebra है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है समझना, ठीक है। अगर हम Linear Algebra को नहीं समझेंगे तो हमें पता नहीं चलेगा बैकेंड में कैसे काम हो रहा है, हमारे जो वेट्स हैं वो कैसे अपडेट हो रहे हैं, है ना। आखिर ये जो बैकेंड में हमारे पास वैल्यू आई है जो हमारी ये, अच्छा यहाँ पर हमने मैट्रिक्स थी, ये हमारी मैट्रिक्स है, है ना, ये भी ये हमारा वेक्टर है और हमें आउटपुट मिला एक वेक्टर, ठीक है। मैट्रिक्स वेक्टर का मल्टीप्लिकेशन हमें एक मिला वेक्टर, ठीक है। वेक्टर के फॉर्म में हमारा जो है आउटपुट हमें मिला। तो ये थी चीज़ें, Linear Algebra का कुछ इंपॉर्टेंस था। हमने देखा कि हम Linear Algebra समझना हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, आखिर क्यों हम Linear Algebra का यूज़ करते हैं, आखिर हम क्यों Linear Algebra को समझते हैं, पढ़ते हैं, जबकि हमने Linear Algebra हमारे स्कूल टाइम पे पढ़ रखा है, है ना। तो यहाँ पर इसीलिए Linear Algebra important है, इतनी सारी चीज़ों की वजह से, ये जो मैंने बात बताई है आपको, ठीक है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक कर दीजिए वीडियो को, ठीक है। अगर आपको मेरे द्वारा बनाया हुआ कंटेंट पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को subscribe करिए। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या किसी और भी मेरी प्रीवियस वीडियो से रिलेटेड, किसी भी चीज़ से रिलेटेड, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, मैं उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगा, ठीक है, जितना जल्दी हो सके। अगर आपको कोई फीडबैक देना है किसी भी चीज़ से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मेरे को फीडबैक दे सकते हैं, ठीक है। या मेरे सोशल हैंडल में जाके मेरे को पर्सनली टेक्स्ट कर सकते हैं, डीएम कर सकते हैं, मेरे को बता सकते हैं किस चीज़ में इंप्रूवमेंट चाहिए या कौन से टॉपिक पे आपको वीडियोस चाहिए, वो भी आप बता सकते हैं, ठीक है। तो तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए ऐसे ही और अपना ध्यान रखिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।